हेलो दोस्तों, S.k Electronics में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक ये पेडिस्टल फैन रखा हुआ है, तूफान पंखा भी बोल देते हैं या इसे मोटर की किट भी बोल देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत बड़ी कंफ्यूजन रहती है मैकेनिक भाइयों को जो नए रहते हैं, ठीक है। ये मेरे पास वार्निश है और वार्निश भी अच्छी कंपनी का है, अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें इसमें मैं वार्निश करने वाला था, लेकिन दोस्तों मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा आप कौन से पंखे पे वार्निश कर सकते हो और कौन से पे नहीं, और वार्निश का क्या फायदा होता है, क्या नुकसान होता है, हमें कौन से पंखे पे करनी चाहिए और कौन से पे नहीं करनी चाहिए और वार्निश क्यों करनी चाहिए। तो चलिए आज आपका पूरा डाउट क्लियर कर देंगे, वीडियो को लास्ट तक देखना, काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सबसे ये पहले जान लेंगे कि वार्निश क्यों जरूरी है किसी भी सीलिंग फैन वाइंडिंग पे या किसी भी ट्रांसफार्मर पे या किसी भी कॉपर वायर पे। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, क्योंकि जो कुछ ज़्यादा झूठ है दो तीन हमारे मार्केट में, पहला झूठ ये कि कॉपर वायर पे कर दो, इसका इंसुलेशन बना रहता है, इसकी लाइफ बनी रहती है, वो बनी रहती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। अभी यहाँ पे समझना क्यों क्यों डाला जाता है वार्निश। जैसे देखिए, जैसे यहाँ पे ये कोर्स दे रखी है, ये कोर है, ये यहाँ पे देख रखे हैं ना, ये कोर है, ठीक है, ये कोर है, ये स्टेटर है। स्टेटर ये होता है जिसमें दोस्तों वायर हमारा लगा होता है, ठीक है, वायर लगा होता है, और रोटर वो होता है जो घूमता है, ठीक है। जो दोस्तों कुछ रोटर स्टेटर ऐसे भी होते हैं जिसमें रोटर में भी वायर होता है, स्टेटर में वायर होता है, वो अलग है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो कंडीशन बनती है, यहाँ पे कोर होती है, ये देख सकते हैं ना, ये कोर है। और ये दोस्तों कम से कम भी यहाँ से लेकर के वहां तक पचास कोर होंगी, ऐसे ऐसे चिपकाया गया होता है। लेकिन है ना, आप कितना भी अच्छा चिपका दो, आप देखेंगे फिर भी किसी ना किसी कोर के अंदर आपको थोड़ा थोड़ा गैप नजर आएगा। ये देखिए थोड़ा थोड़ा गैप नजर आएगा, ठीक है। और जब आप इसके अंदर कोयल रिवाइंड करते हो ना, ये कोयल रिवाइंड करते हो, चाहे कोई सा सीलिंग फैन हो, तो थोड़ी बहुत कोयल लूज रह जाती है जब फर्स्ट टाइम आप रिवाइंड करते हो, और यहाँ से आप कितना भी अच्छे से टाइट बांध लो तो थोड़ा बहुत अप डाउन ऐसे रिवाइंड में दिक्कत रह जाती है। और बेशक वो दिक्कत भी ना रहे, अगर सेकंड टाइम में किसी वजह से, जैसे फर्स्ट टाइम में तो हमने बिना वार्निश के मान लिया कि ये पंखा चला लिया, अभी समझना मेरी बात, बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा। तो दूसरी टाइम अगर किसी वजह से खोलना हुआ ये हमें बाहर निकालना हुआ रिंग, तो क्या होगा, जैसे हम इस पे वो चलाएंगे ना, ये देखिए पेपर ये इतने टाइट रहते हैं, ये देखिए हल्के से हाथ लगाने पे ही फट जाते हैं, ठीक है। मतलब हम इस पे हथौड़ा चलाएंगे इसे निकालने के लिए, थोड़ा थोड़ा मतलब छैनी सी चलाएंगे हल्की हल्की सी, तो उसमें होगा क्या, ये कोयल मतलब कंपन करेंगे, ऐसे खिस खिस के कंपन करेंगे और ये पेपर चटकने लगेंगे सारे, ये जो पेपर देख रहे हैं। और पेपर चटकेंगे तो सीधी सी बात है दोस्तों, कोयल जो है वो इससे टच होगी और इसमें बॉडी में करंट उतर जाएगा, यानी कि पंखा खराब, तो फिर आपको रिवाइंड करना पड़ेगा। तो जब भी आप सेकंड टाइम में किसी पंखे को कुछ भी काम करें, मतलब रोटर या स्टेटर से रिलेटेड या वायरिंग करनी है इनकी, इसे अगर इसे निकालना हो या छैनी हथौड़ा इस पर आप चलाना हो छोटा बहुत, तो दोस्तों उसके लिए क्या करना है, पहले वार्निश कर लेनी है। उससे क्या होगा, जो ये इंसुलेशन पेपर जो है ये वार्निश होने के बाद ये एक जगह फिक्स हो जाएँगे, फिर आपकी कोयल अप डाउन नहीं होगी और आपकी कोयल सेफ़ रहेगी, ठीक है। यो वार्निश करने का सबसे पहला फ़ायदा ये होता है, जो पेपर है वो अपने फिक्स जगह हो जाते हैं, यानी कोयल और वायर एक जगह चिपक जाती है। और ये जो कोर देख रहे हैं, इनका कोर का जो गैप होता है, माइनर गैप जो होता है मी, मिली एम एम में, तो वो जो होता है ना बहुत ही नैनो मिली एम एम में वो गैप भर देती है और हमारा पंखा जो है वो फिर हमिंग नहीं करता है और ट्रांसफार्मर जो है या हमिंग नहीं करता है, इसलिए उन पे वार्निश घेरनी पड़ती है। अब दोस्तों कॉपर पे करें एल्युमिनियम या एल, या एल्युमिनियम पे करें वार्निश, तो ये चीज बहुत आपने सही पकड़ा है। देखिए आप कॉपर पे वार्निश करोगे चाहे एल्युमिनियम वार्निश करो, बात एक ही। आप सोचेंगे कि ये बात एक कैसे है, वो अलग है, वो अलग है, तो मैं बताता हूँ वार्निश से कॉपर एल्युमिनियम से कोई लेना देना नहीं है। बस ये है कि अगर कॉपर पे आप वार्निश कर देते हो तो ये है कि दोस्तों उसमें कॉपर का हल्का सा भी वायर छीलोगे, अगर किसी वजह से वायर टूट गया तो उस पर सोल्डिंग आप कर सकते हो। लेकिन एल्युमिनियम पे अगर थोड़ा सा ही वायर रहे और पूरे पे वार्निश करते तो वो कॉयल चिपक जाती है वार्निश करने के बाद। तो दोस्तों उसमें ज़्यादा फिर मॉडिफिकेशन आप हल्का सा भी ऐसे करोगे तो वायर टूटने लगेंगे। तो एल्युमिनियम पे इसलिए वायरिंग नहीं करते हैं ज़्यादातर, बहुत से एल्युमिनियम पे वायरिंग करके भेजते हैं, इसलिए ज़्यादातर कॉपर पे ही वार्निश करनी चाहिए। एल्युमिनियम पे किसी वजह से वायर ख़राब हो गया, गल गया, तो यहाँ से हल्का सा पेपर हटा करके ये वायर कट करके तब हमें काम कर लेना है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। वार्निश हम इसलिए करते हैं, एक जो हमारे गैप्स हैं वे भर जाएं और पेपर हैं जो वो स्थिर रह जाएं, इसलिए करते हैं, ठीक है। और थोड़ी बहुत लाइफ पे फर्क तो सीधी सी बात है पड़ेगा ही। तो वो जो है ना, कहते हैं कि उसे वार्निश को डालने से इसकी इंसुलेशन बन जाएगी, तो वो चीज़ बेकार की बात है। तो I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना और जो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you for watching this video.